नमस्कार, Drishti IAS YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है निखिल और आज हम Ranking Order & Sequence के कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर चर्चा करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से, देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है, ये 2021 में पूछा गया है। देखते हैं, इंग्लिश अल्फाबेट पर बेस्ड है। अंग्रेजी वर्णमाला में प्रारंभिक चार अक्षर विपरीत क्रम में लिखे जाते हैं और अगले चार अक्षर विपरीत क्रम में लिखे जाते हैं। आगे भी इसी तरह लिखा जाता है। वाई और जेड को परस्पर बदल दिया जाता है। तेरहवें अक्षर के दाईं ओर से चौथा अक्षर कौन सा होगा? जो जैसे जैसे क्वेश्चन में पोजीशन दी है उसी के हिसाब से हमें जो अल्फाबेटिकल सीरीज है, अंग-, अंग्रेजी वर्णमाला है, उसे हमें चेंज करना है। क्या कह रहा है? प्रारंभिक चार अक्षर विपरीत क्रम में लिखे जाते हैं। प्रारंभिक चार अक्षर मतलब ए बी सी डी, विपरीत क्रम में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? डी सी बी ए लिखो, ऐसे ही करके लिखेंगे कैसे? डी सी बी ए। फिर क्या है, लिखे जाते हैं और अगले चार अक्षर विपरीत क्रम में। इसके बाद में फिर अगले चार अक्षर मतलब डी के बाद अगले चार अक्षर कौन कौन से हैं? डी के बाद ई एफ जी एच, बी विपरीत क्रम में लिखने हैं। अगले चार अक्षर विपरीत क्रम में लिखे जाते हैं। तो कैसे कैसे लिखेंगे? एच जी ई और एफ। फिर अगले चार अक्षर लिखे जाते हैं और आगे भी इसी तरह लिखा जाता है। तो आप लिख लें, जैसे जैसे क्वेश्चन में किया कहा गया है वैसे वैसे हम लिख लेते हैं। अगले चार अक्षर मतलब बारह यानी एल, उसके बाद में ग्यारह के, दस जे और उसके बाद में आई, ये लिखे। इसके बाद में अगले चार अक्षर बारह के बाद में सोलह आ जाएगा। सोलह होता है पी, ओ होता है पंद्रह, चौदह होता है एन और फिर क्या होता है एम। इसके बाद में अगले सार चार अक्षर यानी बीस यानी टी या एस, उन्नीस, अट्ठारह आर और सत्रह कितना होता है क्यू। इसके बाद में अगले चार अक्षर यानी चौबीस, चौबीस में कौन सा आता है आपका एक्स, तेईस में डब्लू, बाईस में वी और इक्कीस में क्या होता है यू। इसके बाद में और क्या बचता है, वाई और जेड को आपस में बदल दिया जाता है, बाकी के दो बचे ना, तो वाई और जेड को आपस में बदल दिया जाता है। तो पहले क्या आ जाएगा आपका जेड और फिर क्या आ जाएगा आपका वाई। जैसे उसने कहा था हमने यहां तक तो वैसा ही कर लिया। आगे क्या दिया है, तेरहवें अक्षर के दाईं ओर चौथा अक्षर कौन सा होगा? तेरहवां अक्षर। अब तेरहवें की काउंटिंग किस तरह से करेंगे, इस साइड से करेंगे, क्योंकि जब हम अल्फाबेट्स लिखना शुरू करते हैं वो ए से लिखना शुरू करते हैं, लिखे तो इधर ही से है ना हमने, तो इस साइड से लिखना शुरू किया है तो हम क्या बताना है, तेरहवें अक्षर के दाईं ओर चौथा अक्षर। तेरहवां अक्षर कौन सा है, एक, काउंट करो इसे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और तेरह। तेरहवा अक्षर क्या है? पी है। तेरहवें अक्षर के यानी कि पी के दाईं ओर से चौथा अक्षर, पी के दाईं ओर चौथा अक्षर, दाईं ओर पहला अक्षर ए, दूसरा अक्षर ये, तीसरा अक्षर ये, चौथा अक्षर टी। टी की बात कर रहा है वो, कौन सा होगा? आंसर आपने बता दिया जी, चौथा अक्षर जो है, चौदहवें जो तेरहवें अक्षर के दाईं ओर चौथा अक्षर टी होगा। आंसर आपका क्या हुआ? ऑप्शन बी हो गया। ऐसे इतना सिंपल सा क्वेश्चन आया था, हमने पहले किया भी है। प्रॉब्लम क्या हो जाती है, बस हम स्टेप नहीं समझते कि चेंज कैसे करना है। जैसे उसने क्वेश्चन में दिया था ना, चार अक्षर विपरीत क्रम में लिखे हैं तो हमने लिख दिए सारे। हम ज्यादा टेंशन लेते ही नहीं है कि हम उसी पर चलें कि तेरहवा है तो शुरू के बारह चेंज ना करें, क्योंकि चेंज तो अगले से ही होने हैं ना। कर सकते हैं ऐसा भी, लेकिन ये ज्यादा श्योरिटी देगा आपको, कॉन्फिडेंस ज्यादा देगा, थोड़ा सा टाइम 10-15 सेकंड ज्यादा लग सकती हैं, लेकिन श्योरिटी रहेगी। ठीक, अगले प्रश्न पर चलते हैं। लड़कों की एक पंक्ति में, ये 2020 का प्रश्न है, लड़कों की एक पंक्ति में ए बाएं छोर से सोलहवें स्थान पर, वी दाएं छोर से अठारहवें स्थान पर, जी ए के दाएं और ग्यारहवें और बी से तीसरे स्थान पर है, दाहिने छोर की ओर है। पंक्ति में कितने लड़के हैं आपको बताना है, टोटल लड़के कितने हैं पंक्ति में। क्या दिया है क्वेश्चन में कि लड़कों की एक पंक्ति में ए बाएं छोर से सोलहवें स्थान पर है, लेफ्ट साइड और राइट साइड। ए बाएं छोर से सोलहवें स्थान पर, ये पोजीशन किसकी है? ए की है, इस साइड से है, सोलहवें स्थान पर है। ठीक है, सोलहवें स्थान पर है। आगे क्या है? वी दाएं छोर से अठारहवें स्थान पर है, वी यहां पर है कहीं अठारहवें स्थान पर, किस छोर से? दाहिने छोर से, यानी कि इस साइड से अगर काउंटिंग करें तो वी अठारहवें स्थान पर है दाहिने छोर से। जी ए के दाईं ओर ग्यारहवें स्थान पर है, ग्यारहवें और वी से तीसरे स्थान पर दाहिनी छोर की ओर है। अब देखो, जी ए के दाईं ओर ग्यारहवें और वी से तीसरे स्थान पर दाहिनी छोर की ओर है। वी से तीसरे स्थान पर, वी से तीसरा स्थान दाहिनी छोर की ओर, यानी दाहिना छोर तो ये है आपका। वी से तीसरा स्थान पहला, दूसरा और तीसरा, बी से तीसरा स्थान तो यही होगा ना, इस पोजीशन की बात कर रहा है वो, इस वाली पोजीशन की, पहला दूसरा तीसरा, इस पोजीशन की, कि वी से दाहिनी स्थान की ओर, दाहिने छोर की ओर है तीसरे स्थान पर, तो हमने लिख दिया ये।
इसके बारे में और क्या बात कर रहा है कि जी ए के दाहिनी ओर ग्यारहवें, जी ये किसकी पोजीशन है, जी की पोजीशन है। अगर ए के रेस्पेक्ट में बात करें तो कौन से स्थान पर है ये, ग्यारहवें स्थान पर है। तो ग्यारहवां स्थान ये है, तो ये दसवां होगा, ये नवा होगा, ये आठवां होगा, यहाँ पर सात होगा, यहाँ छह होगा, यहाँ पांच होगा, चार, तीन, दो और एक। इस तरह से पोजीशन नहीं होगी कि ए के दाहिनी ओर, ए के दाईं ओर ग्यारहवें स्थान पर कौन है, जी है। हमने लिख दिया एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारहवें स्थान पर जी है। आप सारी की सारी कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। क्या कौन सी कंडीशन, ए लेफ्ट साइड से से सोलहवें स्थान पर, वी दाहिनी ओर से अठारहवें स्थान पर, जी ए के दाईं ओर ग्यारहवें स्थान पर और वी के दाहिनी छोर की ओर तीसरे स्थान पर, एक दो तीन, तब भी ये बात सही है। आगे क्या बताना है आपको कि पंक्ति में कुल कितने लड़के हैं, पंक्ति में लड़कों की संख्या अब आपको बता देनी है। अब देखो पंक्ति में लड़कों की संख्या कैसे बताते हैं हम, जब हमें एक ही व्यक्ति की दाईं और बाईं दोनों छोरों से ही पोजीशन पता हो। एक व्यक्ति है उसकी दाईं छोर से ही पोजीशन पता है, बाएं छोर से ही पोजीशन पता है, तो हम दोनों को ऐड करेंगे, एक माइनस कर देंगे। ऐसे हमने करते हुए आए हैं, पहले की वीडियोस में हमने समझा भी है कि कैसे सॉल्व करते हैं। तो हमें किसी एक व्यक्ति की दोनों छोर से पोजीशन चाहिए, किसकी मिल सकती है हमें, वी का मिलना आसान है ना। हमें इसे राइट साइड से तो बताइए कि ये अट्ठारहवें स्थान पर है, इस साइड से और पता चल जाए, पता चल जाएगा कैसे, ये सोलहवें स्थान पर तो ये है, फिर ये वाला स्थान कौन सा हुआ सत्रह, फिर ये अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और चौबीस। इसकी पोजीशन कौन सी हो गई, लेफ्ट साइड से ट्वेंटी फोर, राइट साइड से एटीन। निकाल देंगे, चौबीस प्लस अट्ठारह माइनस एक आपका आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चौबीस प्लस अट्ठारह माइनस एक, कितना हो गया, आठ चार बारह का दो हासिल लगा एक, फोर्टी टू माइनस वन, यानी कि आंसर कितना हो गया आपका फोर्टी वन। कितना हुआ, ऑप्शन बी आपका सही आंसर है। समझ में आया हमें पोजीशन किसकी निकालनी थी कि जैसे जैसे क्वेश्चन में दिया था हमने ऐसे चार्ट बना लिया, फिर किसी एक व्यक्ति की दोनों तरफ से पोजीशन पता कर ली, या तो ए की पता कर लेते या बी की पता कर लेते या जी की, जिसका भी आसान था उसकी पता कर लेते। आसान किसका था, वी का निकालना, वी की हमने निकाल ली। क्यों निकाली, इसकी राइट साइड से पोजीशन तो दी हुई है और ए के रेस्पेक्ट में हमारी लेफ्ट साइड से पोजीशन भी आ जाएगी। ए सोलहवें स्थान पर है और ये कितने पर है, आठ स्थान आगे है, आठ स्थान आगे है तो सोलह और आठ चौबीस, तो चौबीस इसकी बाईं तरफ से पोजीशन, अट्ठारह इसकी दाईं तरफ से पोजीशन, तो दोनों को जोड़ा माइनस एक कर दिया, आंसर क्या हुआ आपका इकतालीस की पंक्ति में कुल इकतालीस हैं, इकतालीस लड़के हैं। इस तरह से ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
बावन विद्यार्थियों की एक कक्षा में पंद्रह विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए, फेल हुए। अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों के नाम हटा देने के बाद में योग्यता क्रम की एक सूची बनाई गई जिसमें रमेश का स्थान ऊपर से बाईसवां है, नीचे से उसका स्थान बताइए। बावन टोटल विद्यार्थी थे, उसमें से फेल वाले को हटा दिए, पंद्रह विद्यार्थी फेल हुए बावन में से, माइनस पंद्रह कितना हुआ, बारह में से पांच गया तो सात, चार में से एक गया तो तीन, यानी अभी कितने बचे, जो थर्टी सेवन है वो पास हुए। अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों को हटा देने के बाद में, तो इसलिए हमने हटा दिया अनुत्तीर्ण को। योग्यता क्रम की एक सूची बनाई गई, मतलब इन सैंतीस लोगों की एक सूची बनाई गई। सूची किस तरह से बनाई गई है, जिसमें रमेश का स्थान ऊपर से बाईसवां है। सैंतीस लोगों में से जो रमेश है वो यहां पर है बाईसवें स्थान पर, बाईसवां स्थान है किसका, रमेश का। तो हमें बताना क्या है इसमें कि नीचे से इसकी पोजीशन क्या है, नीचे से इसका रमेश का स्थान क्या है। टोटल कितने थे, सैंतीस, इसका स्थान ऊपर से कितना है, बाईसवां, तो सैंतीस माइनस बाईस और प्लस वन, प्लस वन क्यों किया, हम वैसे ही जैसे हमने पढ़ा था एंड प्लस स्टार्टिंग जो होता है, end plus starting minus one total होता है, हमने पढ़ा था ना, end plus starting minus one बराबर टोटल। अगर हमें टोटल दिया हुआ है, यहाँ पर कितना दिया है टोटल, थर्टी सेवन दिया है। एंड से पोजीशन हमें बतानी है ई, और ऊपर से क्या दी है ट्वेंटी, ऊपर से स्टार्टिंग से पोजीशन कितनी दी है ट्वेंटी टू। तो हम क्या करेंगे, सैंतीस में एक जुड़ जाएगा इधर जाके ये, और बाईस को माइनस कर देंगे। वैसे ही हमने क्या किया, सैंतीस में एक जोड़ दिया और बाईस को माइनस कर दिया, यानी अड़तीस माइनस बाईस, आंसर क्या जाएगा thirty eight minus twenty two, answer हो गया आपका सिक्सटीन इसकी पोजीशन है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कि सोलह जो पोजीशन है वो नीचे से है, किसकी है, रमेश की पोजीशन है अंत से, क्योंकि सूची जो बनाई गई है वो सिर्फ पास वालों की बनाई गई है। ये क्वेश्चन पूछा गया है यूपीएससी दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है। नेक्स्ट, साठ विद्यार्थियों की एक कक्षा में जहां लड़कियां लड़कों से दोगुनी संख्या में है, लड़कियां लड़कों से दोगुनी संख्या में है। कमल का रैंक ऊपर से सत्रहवां है, यदि कमल से पहले नौ लड़कियां हैं तो कमल के बाद रैंक में, कमल के बाद रैंक में कितने लड़के हैं। क्वेश्चन को समझना है सिर्फ। साठ विद्यार्थियों की एक कक्षा है जहां पर लड़कियां लड़कों से दो गुनी हैं, लड़कियां लड़कों से दोगुनी हैं, मतलब अगर लड़का एक है तो लड़की दो है। टोटल स्ट्रेंथ कितनी है साठ, अनुपात कितना है लड़के लड़कियों का, बॉयज और गर्ल्स का अनुपात कितना है, एक अनुपात दो का अनुपात है, मतलब अगर एक लड़का है तो दो लड़कियां हैं। ये तो कह रहा है कि लड़कों से दो गुनी है लड़कियां, लड़का अगर एक है तो लड़कियां दो हैं, ठीक है। साठ को बांट देंगे एक अनुपात दो में, तो कैसे बांटते हैं हम अनुपात में, साठ बटे एक प्लस दो गुणा एक, ये कितने आ गए लड़के आ गए दो और एक तीन, तीन से साठ को काटा बीस, यानी कि बीस लड़के। अगर बीस लड़के हैं तो कितने हो जाएंगी, चालीस क्या हो जाएंगी लड़कियां, क्योंकि लड़कियां तो दोगुनी है। लड़कियां कितनी हो जाएंगी? चालीस हो जाएंगी। बीस लड़के चालीस लड़कियां, हो गई दोगुनी। इतना हमें पता चल गया। आगे क्या दिया है उसने? कमल एक लड़का, कमल जो कि एक लड़का है, का रैंक ऊपर से सत्रहवां है। साठ बच्चों की पंक्ति है, ऊपर से इसका रैंक कितना है? सत्रहवां, सेवनटीन्थ रैंक है कमल का। सत्रह है, यानी उसके ऊपर कितने लोग बचे? ऊपर कितनी, ऊपर कितने लोग बचे? सत्रह के ऊपर जो ये लोग हैं वो कितने बचे? सोलह। ठीक है, सोलह कुल और व्यक्ति होंगे। ऊपर से सत्रहवां है, यदि कमल से पहले नौ लड़कियां हैं, इसके ऊपर जो लड़की हैं वो कितनी है? लड़की तो नौ है, नौ क्या है? लड़की। ठीक है, तो बाकी के जो बचे हुए सात हैं, टोटल तो सोलह ऊपर है ना। कमल के ऊपर कितने लोग हैं? सोलह, नौ लड़कियां हैं, तो सोलह माइनस नौ बराबर के साथ क्या है? लड़के हैं इसके ऊपर, ये कह सकते हैं। सोलह टोटल लोग हैं इसके ऊपर, कमल के ऊपर टोटल सोलह लोग हैं। सोलह में से नौ तो लड़कियां हैं, यही तो कहा है कमल के पहले नौ लड़कियां हैं, तो नौ को माइनस कर दिया यानी कि सात लड़के हैं। आगे क्या कहा है? तो कमल के बाद रैंक में कितने लड़के हैं? देखो सात लड़के ऊपर, आठ हुआ तो कमल प्लस एक आठ, आठ, कमल सहित कितने लोग हैं? आठ। टोटल लड़के हैं कितने? टोटल लड़के हैं बीस, टोटल तो बीस ही है ना, टोटल बीस हैं और आठ तो यहां तक पूरे हो गए, यहां तक आठ पूरे हो गए, तो टोटल कितने बचे? बीस माइनस आठ, यानी कि इसके बाद में बारह लड़के और रहे होंगे। टोटल कितने रहे होंगे ये? बारह लड़के और रहे होंगे। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। समझ में आया? जैसे जैसे कहा गया है वैसे वैसे हमने सॉल्व किया है। आराम से इत्मीनान से सॉल्व करना है, कोई हबड़ा तबड़ी नहीं दिखानी। पोजीशन दी थी सत्रहवीं कमल की, ऊपर से पोजीशन साठ लोगों के समूह में। अगर सत्रहवीं पोजीशन है तो उसके ऊपर सोलह लोग बचे हैं ना। उसने कहा है कि कमल से पहले नौ लड़कियां हैं। जब सोलह लोग हैं और नौ लड़कियां हैं तो सोलह माइनस नौ यानी कि सात तो लड़के बचे। सात लड़के और कमल भी तो एक लड़का है, तो सात और एक आठ ही है। टोटल पूरे कितने करने हैं लड़के? लड़के तो बीस पूरे होने चाहिए जी, अभी तो आठ ही हुए हैं। बीस पूरे करने के लिए क्या किया? आठ और बारह जोड़ दिया, तो बारह लड़के और होंगे। बारह लड़के कहाँ होंगे? नीचे की तरफ होंगे। आपका आंसर भी क्या हो जाएगा कि कमल के बाद रैंक में बारह लड़के हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं, देखते हैं क्या प्रश्न है। किसी पंक्ति में ए बाईं ओर से ग्यारहवें स्थान पर है, बी दाहिनी ओर से पांच दसवें स्थान पर है। ए और बी आपस में स्थान बदल लें तो ए बाईं ओर से अठारहवें स्थान पर हो जाता है। ए और बी के अलावा कितने व्यक्ति हैं? ए और बी के अलावा इन दोनों को माइनस कर देना है, जो भी कुल नंबर आएंगे। ठीक है, एक पंक्ति में ए बाईं ओर से ग्यारहवें स्थान पर है। बाईं ओर से ग्यारहवां स्थान मतलब ये अगर लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है, तो ये ग्यारहवें स्थान पर है। कौन है? ए।
ये किसकी पोजीशन है? ए की पोजीशन है, किस साइड से है? लेफ्ट साइड से है, इस साइड से है। और क्या है? बी दाहिनी ओर से दसवें स्थान पर, बी राइट साइड से, बी मान लीजिए यहां पर है, दसवें स्थान पर है, राइट साइड से है, ठीक है, बी के पोजीशन। ए और बी आपस में स्थान बदल लें तो ए बाईं ओर से अट्ठारहवें स्थान पर हो जाता है, मतलब ए के प्लेस पर यहां पर क्या आ जाए, बी के प्लेस पर ए आ जाए, और इसके ए के प्लेस पर क्या आ जाए, ये इधर आ जाए, यहां पर क्या हो जाए, बी हो जाए, यहां पर क्या आ जाए, बी आ जाए, ए के प्लेस पे बी, बी के प्लेस पे ए। तब क्या होगा, तो ए बाईं ओर से अट्ठारहवें, ए की नई पोजीशन ही है, तो बाईं ओर से अट्ठारहवें स्थान पर हो जाता है। ये वाली जो पोजीशन है अब इसकी अट्ठारहवीं हो जाती है, ये वाली जो पोजीशन है ये क्या हो जाती है, अट्ठारहवीं हो जाती है। अब यहाँ पर आ गया ना ए, अट्ठारहवीं हो जाती है किस साइड से, बाईं तरफ से। तो आपको बताना है कि पंक्ति में ए और बी के अलावा कितने लोग हैं। तो सबसे पहले तो ये निकाल लो ना कि टोटल लोग कितने हैं, फिर उसमें से ए और बी को माइनस कर देंगे। टोटल लोग कितने हैं, देखो अब ये इस पोजीशन पर कौन बैठा है इस टाइम पे, इस टाइम पे बैठा है ए। ए की पोजीशन बाईं तरफ से कितनी है, अट्ठारहवीं, ठीक है। और अगर दाईं तरफ से काउंट करें तो दाईं तरफ से पोजीशन कितनी है, दसवीं, यहीं पर तो बैठा है ना, तो दसवीं पोजीशन पर बैठा है, तो कितनी हो जाएगा, दस प्लस अट्ठारह यानी कि अट्ठाईस। ये क्या है, टोटल है, ये तो कुल हो गए ना पंक्ति में। पंक्ति में कितने लोग हैं, टोटल अट्ठाईस। लेकिन क्या पूछा है उसने, ए और बी के अलावा, ए और बी मतलब एक ए और एक बी, दो को माइनस कर देंगे तो रिजल्ट कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट माइनस दो, यानी कि टोटल जो लोग हैं वो छब्बीस हैं ए और बी के अलावा। ए और बी को निकाल के अलग करके एक्सक्लूड करके छब्बीस लोग हैं। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। हमारी गलती यहीं पे हो जाती है, हम अट्ठाईस ही समझ लेते हैं कि अट्ठाईस तो ऑप्शन में है नहीं, फिर से दोबारा क्वेश्चन को चेक करने लग जाते हैं, नहीं क्वेश्चन को पूरा समझो। ये छोटी छोटी गलतियां ही हैं जो एग्जाम में होती हैं। कई बार दो से तीन इससे भी ज्यादा क्वेश्चन सिर्फ सिली मिस्टेक्स की वजह से आपके एग्जाम में गलत हो गए होते हैं। अभी तक इस वीडियो में आपने पांच क्वेश्चन किए, सारे के सारे प्रीवियस ईयर। ऐसा मुझे लगता नहीं है कि आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस की है तो कोई एक भी क्वेश्चन ऐसा था जो आपकी पहुंच से पकड़ से बाहर होता। ठीक है, क्वेश्चन टफ नहीं आते हैं, बस आपकी अप्रोच सही होनी चाहिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।